Hello friends, welcome to Learning Upfront Investing. दोस्तों, आज के वीडियो में हम फाइव इंपॉर्टेंट स्टॉक्स डिस्कस करने वाले हैं। देखने वाले हैं दोस्तों इनमें क्या इंपॉर्टेंट न्यूज चल रही है, कैसा इसका टेक्निकल चार्ट स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है और क्या स्ट्रेटेजी हमको इनमें अपनानी चाहिए। साथ ही साथ डिस्कस करेंगे इनके fundamental analysis as well as business models. तो दोस्तों, अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली है, तो आप इस वीडियो में एंड तक जरूर बने रहें। और अगर आपके पास समय की कमी है तो आप वीडियो को 1.5x की स्पीड से देख सकते हैं। और दोस्तों, ये वीडियो हम सिर्फ एजुकेशनल पर्पज के लिए बना रहे हैं, कोई बाइंग या सेलिंग कॉल इसमें नहीं है। तो अगर आप किसी स्टॉक को खरीदना या बेचना चाहते हैं तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर लें। तो दोस्तों, हमारा आज का पहला स्टॉक है AWL, यानी कि अदानी विलमार लिमिटेड। अगर इसके टेक्निकल स्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पे पिछले 2-3 ट्रेडिंग सेशन से कॉन्टिन्यूअसली अपर सर्किट देखने को मिल रहा था। ये दोस्तों, ये जो आप छोटी-छोटी सी ग्रीन कैंडल्स देख रहे हैं, ये इसके अपर सर्किट्स की हैं, यानी कि हर रोज स्टॉक 5% ऊपर ही ऊपर जा रहा था। यहाँ आरएसआई चार्ट में भी ये आपको बिल्कुल क्लियर नजर आएगा। लेकिन आज दोस्तों, आज के दिन इसमें कोई सर्किट, अपर सर्किट या लोअर सर्किट देखने को नहीं मिला है। शुरुआती के ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक काफी स्लो था, यानी कि डेढ़ से दो परसेंट की तेजी स्टॉक में देखने को मिल रही थी। लेकिन धीरे-धीरे जैसे ही मार्केट की क्लोजिंग निकट आती है, स्टॉक में काफी अच्छी खासी तेजी देखने को मिली और एंड में ये 4.65% की तेजी के साथ स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी है। तो कुल मिला के आज भी इसमें काफी अच्छी तेजी देखने को मिली है और स्टॉक अभी अपने 600 के लेवल को पार करके 605.20 रुपीस पे क्लोजिंग दे चुका है। दोस्तों, अगर आप हमारे रेगुलर व्यूअर्स हैं तो हमने AWL पे यानी कि अदानी विलमर लिमिटेड पे पहले भी एक वीडियो बनाया था जब ये 550-40 के आसपास ट्रेड कर रहा था। अगर आपने वहां पे स्टॉक खरीदा होगा तो आपको अभी अच्छे खासे प्रॉफिट में बैठे होंगे, और अगर आपने उस टाइम नहीं खरीद पाए किसी कारणवश तो दोस्तों आप इसको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके चल सकते हैं और जैसे ही ये 550 के आसपास आपको कहीं मिलता है तो वहां पे आप इसमें पोजीशन बना के चल सकते हैं। दोस्तों, करंटली ये स्टॉक 605 पे ट्रेड कर रहा है और अगर इसके ऑल टाइम हाई की बात की जाए तो 878 रुपीस का इसने ऑल टाइम हाई क्लॉक किया था।
और वहाँ से अगर अभी डिस्काउंट परसेंटेज की बात करें तो लगभग 30 टू 35 परसेंट का डिस्काउंट यहाँ पे ऑल टाइम हाई से अवेलेबल है। अगर आरओसीई की बात करें तो लगभग 20 परसेंट का आरओसीई है और वहीं रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पे 15.5 परसेंट का देखने को मिल रहा है। अगर स्टॉक पीई की बात करें तो 113 का है तो क्लियरली अभी थोड़ा सा ओवर वैल्यूड ये स्टॉक देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों, ये स्टॉक थोड़ा प्रीमियम पे ही ट्रेड करके चलता है और अगर इसकी ऑनरशिप की बात करें तो ये अदानी और विलमार ग्रुप का 50-50 कोलेबोरेशन है। और आपको पता ही होगा, अदानी ग्रुप की कंपनीज़ थोड़ी सी प्रीमियम वैल्यूएशंस पे ही ट्रेड करती हैं। और अगर इसके बिज़नेस मॉडल की बात करें तो ये एडिबल ऑयल बनाने में एक लीडर कंपनी है और इसके प्रोडक्ट्स AWL यानी कि अदानी विलमर के नाम से और फॉर्चून के नाम से मार्केट में देखने को मिलते हैं। ये अपने रिफाइंड ऑयल फॉर्चून ब्रांड के अंडर सेल करते हैं। और दोस्तों अदर देन एडिबल ऑयल ये वीट फ्लावर यानी कि आटा, चावल, दाल, चीनी इस तरह से भी और भी एफएमसीजी प्रोडक्ट्स में बिज़नेस करते हैं। तो कुल मिला के आप बोल सकते हैं ये एक एफएमसीजी कंपनी है, जिसकी मार्केट कैपिटल अभी 78,000 करोड़ के आसपास देखने को मिल रही है। और दोस्तों अगर इसकी सेल्स ग्रोथ की बात करें तो लास्ट फाइव इयर्स में इसने 18 परसेंट की सेल्स ग्रोथ क्लॉक की है, लास्ट थ्री इयर्स में 22 परसेंट की सेल्स ग्रोथ। और अगर कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें लास्ट फाइव इयर्स में 29 परसेंट की compounded profit growth and last three years में 31 परसेंट। तो लॉन्ग टर्म का sales growth profit growth data काफ़ी प्रॉमिसिंग है। तो दोस्तों ऑल इन ऑल अगर आप इस स्टॉक को खरीदना चाहते हैं तो आप 550 के आसपास का लेवल ध्यान रख सकते हैं और जैसे ही स्टॉक उसके आसपास आपको कहीं मिलता है वहाँ पे आप बाइंग करके चल सकते हैं। So let's move on to our next stock now. और हमारा आज का नेक्स्ट स्टॉक है केमक्रक्स एंटरप्राइजेज लिमिटेड। दोस्तों अगर हम इसके पहले कुछ कुछ पिछले ट्रेडिंग सेशंस की बात करें तो यहाँ पे काफ़ी गिरावट हमको देखने को मिल रही थी और उससे पहले अगर हम बात करें तो स्टॉक एक लिमिटेड दायरे में ट्रेड कर रहा था और इसी लेवल पे 370 360 के आसपास आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट स्टॉक ने ले रखा है। और वहीं बात करें आज के ट्रेडिंग सेशन की तो यहाँ पे 2.42 परसेंट की गिरावट स्टॉक में देखने को मिल रही है। तो दोस्तों कुल मिला के अपने 360 370 के आसपास का ये जो लेवल है उसको स्टॉक अभी काफ़ी रिस्पेक्ट करके चल रहा है। अगर आने वाले ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे कुछ गिरावट देखने को मिले तो दोस्तों 350 रुपीज़ के आसपास आप इसको धीरे धीरे एक्युमुलेट करके चल सकते हैं। और दोस्तों बल्क बाइंग बिल्कुल नहीं करनी है, धीरे धीरे स्लोली एंड स्लोली आपको थोड़े थोड़े से स्टॉक्स खरीद के अपने पोर्टफोलियो में रख लेने हैं लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि लॉन्ग टर्म का बिजनेस मॉडल इसका मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है।
और इसका चार्ट पैटर्न अगर हिस्ट्री स्टडी करें दोस्तों, यहाँ देख सकते हैं। एक कंसोलिडेशन फेस में कंपनी जाती है और फिर प्रॉफिट, फिर स्टॉक ऊपर की तरफ़ भागता है, फिर से कंसोलिडेशन और फिर से up move, consolidation and up move. फिर यहाँ भी सेम सेम पैटर्न देखने को मिल रहा है, कंसोलिडेशन एंड अप मूव। तो देखते हैं यहाँ पे आगे इसकी स्टॉक की कैसी मूवमेंट देखने को मिलेगी। दोस्तों मार्केट कैपिटल की बात करें तो 551 करोड़ का मार्केट कैपिटल है, तो क्लियरली एक माइक्रो कैप स्टॉक है। अगर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो 38 परसेंट का आर ओ सी ई है, वहीं आर ओ ई इसका 30.8 परसेंट का देखने को मिल रहा है। तो आर ओ सी ई और आर ओ ई काफ़ी शानदार देखने को मिलते हैं। अगर 200 डे मूविंग एवरेज की बात करें तो 320 रुपीस का इसका 200 डे, डे मूविंग एवरेज है। लेकिन दोस्तों वहाँ तक पहुँच पाएगा या नहीं ये कहना थोड़ा मुश्किल है। बाकी अगर सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ काफ़ी कमाल की देखने को मिल रही है। अगर हम लास्ट टेन ईयर की सेल्स ग्रोथ चेक करें तो 18 परसेंट देखने को मिलती है। लास्ट फाइव ईयर्स में 28 परसेंट, लास्ट थ्री ईयर्स में 20 परसेंट। और अगर हम कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ चेक करें लास्ट टेन ईयर्स 36 परसेंट की है, लास्ट फाइव ईयर्स में 58 परसेंट की है। और अपने शेयर होल्डर्स को भी इसने काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न बना के दिया है। अगर हम लास्ट फाइव ईयर्स के सी ए जी आर को देखें तो 106 परसेंट के सी ए जी आर से इसने रिटर्न्स बना के दिए हैं अपने शेयर होल्डर्स को। वहीं लास्ट थ्री इयर्स में 130 परसेंट के सी ए जी आर से और अभी लास्ट वन ईयर से इसने 209 परसेंट यानी कि अपने शेयर होल्डर्स की वेल्थ को तीन गुना तक कर दिया है। एक लाख के तीन लाख इसने कर दिए हैं during last one year only. तो दोस्तों ये होती है एक माइक्रो कैप कंपनी की पार। जब इसके प्रॉफिट डबल होते हैं तो शेयर होल्डिंग, शेयर होल्डर की वेल्थ भी डबल हो जाती है। और छोटी कंपनीज में प्रॉफिट डबल करना कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं होता है, काफ़ी आसानी से प्रॉफिट डबल हो जाते हैं। तो रिवॉर्ड काफ़ी अच्छा है और वहीं जहाँ रिवॉर्ड होता है वहाँ रिस्क भी एसोसिएटेड होता है। तो अगर आपको हाई ग्रोथ केमिकल कंपनी चाहिए जिसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है और साथ ही साथ आप रिस्क के लिए भी बराबर तैयार हैं तो आप यहाँ पे बाइंग करके चल सकते हैं, क्योंकि कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है और डेट फ्री है, कंपनी के पास कोई भी कर्ज देखने को नहीं मिलता है। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट स्टॉक की ओर और, और हमारा आज का नेक्स्ट स्टॉक है केपीआई ग्रीन एनर्जी लिमिटेड। दोस्तों आजकल एनर्जी सेक्टर काफी लाइमलाइट में है और अगर आपको एनर्जी सेक्टर में एक ग्रोइंग कंपनी खरीदनी है जो क्लीन एनर्जी में डील करती है, यानी कि पावर, सोलर पावर प्लांट में, तो आप यहाँ पे खरीदारी करके चल सकते हैं। दोस्तों ये सेक्टर काफी पॉजिटिव है, काफी हाई ग्रोइंग है और फ्यूचर में इसका स्कोप काफी ज्यादा रहने वाला है, क्योंकि फ्यूचर में स्कोप रिन्यूएबल और क्लीन एनर्जी सोर्सेज का ही है। और ये इस सेगमेंट में एक हाई ग्रोथ कंपनी है। और मार्केट कैपिटल की बात करें तो 1550 करोड़ का मार्केट कैपिटल है तो क्लियरली एक स्मॉल कैप कंपनी है, जिसमें आगे चल के ग्रोथ पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल सकता है। दोस्तों, अगर करंट प्राइस की बात करें तो इसने 860 के आसपास ये अभी ट्रेड कर रहा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं पास्ट में 855 के आसपास इसी लेवल पे काफ़ी कंसोलिडेशन इसने फेस किया है और अभी भी ये वहीं पे सपोर्ट ले रहा है। तो दोस्तों, ये अपने सपोर्ट लेवल को काफ़ी अच्छी तरह से रिस्पेक्ट कर रहा है और अगर कंपनी में फर्दर गिरावट देखने को मिलती है तो नीचे डाउनवर्ड साइड में एट हंड्रेड रुपीज़ के आसपास इसका एक अच्छा सपोर्ट देखने को मिलेगा। और यहाँ पे सेम 800 के लेवल के आसपास इसने पहले भी रेजिस्टेंस फेस किया है। तो दोस्तों, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके चल सकते हैं। अगर हम बात इसकी आर ओ सी ई यानी कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की करें तो 20.7 परसेंट का इसमें आर ओ सी ई देखने को मिल रहा है। वहीं रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पे 33.4 परसेंट देखने को मिलता है और फेस वैल्यू रुपीज टेन का है और पीईजी रेशो 0.57 है। तो clearly as per PEG ratio stock अभी अंडर वैल्यूड देखने को मिल रहा है। और बात करें अगर इसकी 200 डे मूविंग एवरेज के लेवल की तो 715 रुपीस का इसका 200 डे मूविंग एवरेज देखने को मिल रहा है। और सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें दोस्तों तो सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ इसके काफ़ी कमाल की, काफ़ी ग्रोइंग नज़र आ रहे हैं। अगर हम लास्ट फाइव इयर्स की सेल्स ग्रोथ की बात करें तो 53 परसेंट की है, लास्ट थ्री इयर्स 86 परसेंट की है। वहीं compounded profit growth in last five years 41 percent, in last three years 109 percent. और अगर स्टॉक प्राइस सीएजीआर की बात करें तो लास्ट थ्री इयर्स में इसने 176 परसेंट के सीएजीआर से रिटर्न बना के दिए हैं। वहीं लास्ट वन ईयर में 179 परसेंट के सीएजीआर से इसने रिटर्न बना के दिए हैं। तो दोस्तों, ग्रोथ का काफ़ी शानदार स्कोप यहाँ पे नजर आ रहा है। लेकिन अगर फ्लिप साइड की बात करें तो यहाँ पे कंपनी के पास थोड़ा सा कर्ज देखने को मिलता है, कंपनी अभी डेट में चल रही है। So friends, let's move on to our next stock now. और हमारा आज का नेक्स्ट स्टॉक है हरिओम पाइप्स लिमिटेड। दोस्तों, इसको मार्केट में लिस्ट हुए को अभी ज़्यादा समय नहीं हुआ है और इस स्टॉक के बारे में हमारे सब्सक्राइबर्स, हमारे व्यूअर्स लगातार हमसे पूछ रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हम इस कंपनी के बिजनेस मॉडल की बात करें तो ये स्टील पाइप्स में डील करती है दोस्तों, जो कंस्ट्रक्शन में यूज होता है, जो ग्रिल्स और स्टील के gates, doors, windows etcetera etcetera, तो उन सब में जो स्टील वर्क देखने को मिलता है, वो ये कंपनी डिज़ाइन करती है। तो उस सेक्टर में ये एक ऑर्गेनाइज्ड प्लेयर है। और दोस्तों, एक छोटी कंपनी है, अगर हम मार्केट कैपिटल की बात करें तो 910 करोड़ का मार्केट कैपिटल है। तो क्लियरली एक माइक्रो कैप कंपनी है ये, जिसका करंट प्राइस अभी 357 रुपीस के आसपास देखने को मिलता है और इसका ऑल टाइम हाई लगभग 400 रुपीस के आसपास है। तो अभी कुछ खास डिस्काउंट यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। और अगर हम इसके जितना भी चार्ट का डेटा अवेलेबल है उसके हिसाब से देखें तो स्टॉक एक कंसोलिडेशन फेस में जाता है, फिर स्टॉक प्राइस में सर्ज देखने को मिलता है। जैसे यहाँ पे एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला और फिर से एक रेंज बाउंड ट्रेड में स्टॉक चला जाता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और उसके बाद फिर से यहाँ पे रेजिस्टेंस ब्रेकआउट देखने को मिलता है और अभी स्टॉक 350 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो दोस्तों, अगर हम इसके further down the line support levels की बात करें तो 300 के आसपास एक सपोर्ट है और उससे पहले अभी ये 350 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो दोस्तों, अगर ये 300 के आसपास आपको मिलता है तो वहाँ पे आपको बाइंग करके चल सकते हैं। अगर इसके फंडामेंटल्स फ्रंट पे बात करें तो आरओसीई इसकी 28.7 परसेंट की देखने को मिलती है और रिटर्न ऑन इक्विटी 35.3 परसेंट का देखने को मिल रहा है। वहीं फेस वैल्यू रुपीज टेन की है और पीईजी रेशो के अकॉर्डिंग 0.30 का पीईजी रेशो है और अभी स्टॉक अंडर वैल्यू देखने को मिल रहा है। सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ की बात की जाए तो कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ इसकी काफ़ी अच्छी खासी देखने को मिल रही है। लास्ट फाइव ईयर्स में 38 परसेंट, लास्ट थ्री ईयर्स में 48 परसेंट। और अगर कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ की डेटा चेक करें तो लास्ट फाइव इयर्स में 81 परसेंट, लास्ट थ्री इयर्स में 54 परसेंट और रिटर्न ऑन इक्विटी भी कंसिस्टेंटली लगभग 30 परसेंट के आसपास इसके मेंटेन्ड है। तो एक हाई ग्रोथ कंपनी है जिसके प्रॉफिट कंसिस्टेंटली बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम 2020 की बात करें तो 8 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट था जो 2021 में 15 करोड़ का हो गया, यानी कि ऑलमोस्ट डबल। और 15 करोड़ से नेक्स्ट ईयर में 32 करोड़, यानी कि वहाँ से भी डबल। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इसके प्रॉफिट अभी डबल होते नजर आ रहे हैं। और अगर हम बैलेंस शीट की बात करें तो इसका आईपीओ अभी आया था तो ऑब्वियसली कंपनी के पास कैश अच्छा खासा है। तो अगर हम ऑन बुक्स की बात करें तो इसके पास अभी 220 करोड़ का कैश है और 83 करोड़ का डेट देखने को मिलता है। तो क्लियरली ये कभी भी अपने डेट को पे बैक करके डेट फ्री बन सकती है। दोस्तों, इस सेक्टर में ग्रोथ का स्कोप काफ़ी ज़्यादा है और अगर हम इसी सेक्टर में एक पुराने प्लेयर की बात करें तो आपके सामने है एपीएल अपोलो ट्यूब्स। और अगर हम इस कंपनी की मार्केट कैपिटल का बात करें तो लगभग थर्टी थाउजेंड करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटल है। तो क्लियरली अच्छी खासी बड़ी कंपनी है, एक मिड कैप कैटेगरी में हम इसको कैटेगराइज कर सकते हैं। अगर अभी के टाइम की बात करें तो इसका करंट प्राइस 1116 के आसपास चल रहा है। और ऑल टाइम हाई की बात करें तो लगभग 1200 के आसपास इसका ऑल टाइम हाई देखने को मिल रहा है। दोस्तों, इसकी फंडामेंटल्स भी काफ़ी कमाल के देखने को मिल रहे हैं। अगर हम आरओसीई की बात करें तो 34.7 परसेंट की है और रिटर्न ऑन इक्विटी 28.2 परसेंट का देखने को मिल रहा है। और अगर हम इसकी सेल्स ग्रोथ की बात करें तो लास्ट टेन ईयर्स में इसने 25 परसेंट के सेल्स ग्रोथ क्लॉक किए हैं। लास्ट फाइव ईयर्स में 27 परसेंट और लास्ट थ्री ईयर्स में 22 परसेंट। अगर हम कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो लास्ट टेन ईयर्स में 27 परसेंट, लास्ट फाइव ईयर्स में 30 परसेंट और लास्ट थ्री ईयर्स में 56 परसेंट की प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिलती है। और इस स्टॉक ने अपने शेयर होल्डर्स को भी अच्छे खासे रिटर्न बना के दिए हैं। लास्ट टेन ईयर्स में 51 परसेंट के सीएजीआर से इसने रिटर्न्स बना के दिए हैं। लास्ट फाइव ईयर्स में 41 परसेंट के सीएजीआर से, लास्ट थ्री ईयर्स में 82 परसेंट के सीएजीआर से इसने रिटर्न्स बना के दिए हैं। तो रिटर्न्स काफी स्ट्रांग देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों, अगर आप इस सेक्टर में एक वेल एस्टेब्लिश यानी कि मिड कैप कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप एपीएल अपोलो ट्यूब्स के साथ जा सकते हैं। और अगर आप एक माइक्रो कैप छोटी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं सेम सेक्टर की, तो वहां पे आप हरिओम पाइप्स को कंसिडर कर सकते हैं। तो based upon your risk reward and risk appetite यहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। दोनों कंपनीज सेम सेक्टर में काम करती हैं। दोस्तों, इससे पहले के वीडियोस के लिंक आपको अपनी स्क्रीन पे नजर आ रहे हैं, आप उन दोनों वीडियोस को भी एंड तक जरूर देखें। काफी इंपॉर्टेंट स्टॉक्स हमने उनमें कवर किए हैं। और दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा के ऑल पे ज़रूर क्लिक कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स हमें सपोर्ट कीजिए ताकि हम आपके लिए कॉन्टिन्यूसली अच्छा अच्छा कंटेंट बना के ला सकें। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and thank you for watching this video.